Hello everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज करेंगे हम class 11 entrepreneurship and topic हम करने वाले हैं macro environment के forces and factors. And guys ये notes चाहिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप notes डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखो इसके फैक्टर्स में सबसे पहला फैक्टर है अपना डेमोग्राफिक फोर्सेस। अभी डेमोग्राफिक शब्द में एक शब्द है डेमोग्राफी, इससे बना है ये वर्ड। डेमोग्राफी शब्द का मतलब क्या होता है? Study of human population in terms of size, age, location, gender, race, occupation etcetera. यानी हम ह्यूमन पॉपुलेशन को पूरा स्टडी करते हैं, उनके बारे में जानते हैं, उनको पूरा एनालाइज करते हैं लोगों को। अब ह्यूमन पॉपुलेशन यहाँ है कौन? जो हमारे टारगेट कस्टमर्स हैं, जो कि हमारे प्रोडक्ट को ख़रीदने वाले लोग हैं, उनको स्टडी करना है। उनकी एज क्या है, वो कहाँ रहते हैं, क्या जेंडर है, क्या नौकरी करते हैं, कितना कमाते हैं, कम कमाते हैं या बिल्कुल भी नहीं कमाते हैं, एजुकेशन लेवल कितना है, पढ़े लिखे हैं, नहीं पढ़े लिखे हैं, ये सारी चीज़ों को एनालाइज करते हैं। अब बात ये उठती है भाई क्यों पढ़ने की क्या ज़रूरत है इन इंसानों को, इनके बारे में जानने की क्या ज़रूरत है। सो देखो आगे लिखा है marketeer study demographic environment because demand of a product और service depends on people and their characteristics. अब ये जो मार्केटियर्स हैं ये इस एनवायरनमेंट को इसलिए पढ़ते हैं, यानी इन लोगों के बारे में इसलिए ये स्टडी करते हैं क्योंकि जो हमारे प्रोडक्ट की डिमांड है वो किस पे डिपेंड है, इन्हीं लोगों पे डिपेंड है, इन्हीं लोगों के करेक्टरिस्टिक्स पे डिपेंड है। मतलब ख़रीदने वाले तो ये लोग ही हैं ना, इंसान ही तो ख़रीदेंगे हमारे प्रोडक्ट को। अब उनका टेस्ट क्या है, उनका प्रेफरेंस क्या है, उनकी बिलीफ क्या है, कितना वो कमाते हैं, कितना वो पढ़े लिखे हैं, इसके हिसाब से डिपेंड करता है कि हमारा प्रोडक्ट जो है कितना बिकेगा, कैसा बिकेगा, प्रोडक्ट कैसा होना चाहिए। अब जैसे कि हम कोई ऐसा प्रोडक्ट बना रहे हैं, जैसे कोई वेस्टर्न ड्रेस वगैरह बना रहे हैं और ऐसी कंट्री में बना रहे हैं जहाँ पे पढ़े लिखे लोग ही नहीं हैं, या जहाँ बुर्का सिस्टम चलता है, या जहाँ साड़ियाँ ज़्यादा चलती हैं, तो ऐसे देश में या ऐसी स्टेट में कहाँ बिकेंगे यार इतने सारे वेस्टर्न ड्रेसेस। तो लोगों के बारे में जाना, तभी तो हमने पता लगाया कि हाँ भाई एजुकेशन लेवल अच्छा होना चाहिए अगर आपको ऐसे वेस्टर्न ड्रेसेस बेचने हैं, और थोड़ा से मॉडर्न होनी चाहिए वो स्टेट जहाँ पे मतलब बच्चे पहनते हों, लड़कियाँ पहनती हों ऐसे कपड़े। ऐसे नहीं आप जाके किसी ऐसी कंट्री में पहुँच जाओ जहाँ पूरे कवर रखते हैं अपनी बॉडी को और वो लोग जीन्स पहनते ही नहीं है, अलाउड ही नहीं है उनकी कंट्री में, ऐसे कंट्रीज़ में कहाँ वेस्टर्न ड्रेसेस बिकेंगे। तो इसलिए लोगों के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट है पॉलिटिकल फैक्टर्स। पॉलिटिकल फैक्टर्स यानी गवर्नमेंट से रिलेटेड चीज़ें हैं यहाँ पे।
This environment include government laws, rules, regulations. अब इस environment में क्या क्या चीज़ आती है, जैसे गवर्नमेंट लॉ बनाती है, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कैसा है, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ यानी जो अभी रिसेंट में जो पार्टीज़ चल रही हैं करंटली, उनका जो है क्या सोच है, क्या पॉलिसीज़ है, हमारा गवर्नमेंट जो है कितना इंटरफेयर करती है बिजनेस में, ये सारी चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिस भी कंट्री में हम अपना बिजनेस सेटअप करने जा रहे हैं। Before entering into market of any far off country, organization should have a deep understanding of the political and legal environment of that country. यानी अगर आप किसी भी market में जा रहे हो या किसी भी देश में जाके बिज़नेस करने की सोच रहे हो, वहाँ प्रोडक्ट बेचने की सोच रहे हो, वहाँ बिज़नेस करने की सोच रहे हो, खोलने की सोच रहे हो, तो आपके लिए ज़रूरी है जानना कि वहाँ का पॉलिटिकल और लीगल environment है कैसा। कहीं ऐसे देश में बिज़नेस सोचने तो नहीं रहे हो आप जहाँ पे गवर्नमेंट अलाउ ही ना करे फॉरेन कंट्रीज़ को कि आओ हमारे देश में बिज़नेस करो, या टैक्स रेट हमारे लिए बहुत ज़्यादा हो, या हमारे लिए जो है फेवर में ना हो हमारी कंट्री के जो उनकी पॉलिसीज़ हैं। तो ये गवर्नमेंट के लॉज जानने बहुत ज़रूरी है भाई किसी दूसरे देश में अगर आप बिज़नेस करने जा रहे हो तो, because every country has its own laws and regulation. वही हर देश का अपना अपना लॉ होता है, अपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन होते हैं, सब कुछ अपना अलग अलग होता है हर देश का। तो भाई ज़रूरी नहीं है जैसे हमारे देश में इतनी ज़्यादा आज़ादी है बिज़नेस करने की, हर किसी देश में इतना हो। नेक्स्ट है इकोनॉमिक फैक्टर्स। इकोनॉमिक यानी हमारी इकॉनमी से रिलेटेड कुछ फैक्टर्स हैं। These factors include, अब इन फैक्टर्स में क्या क्या चीज़ें आती हैं, जैसे कि हमारी इकॉनमी का नेचर कैसा है, स्ट्रक्चर कैसा है, मिक्स्ड इकॉनमी है, सोशलिस्ट इकॉनमी है, ऐसे इस टाइप की। हमारे पास इकोनॉमिक रिसोर्सेज कितने हैं, हैं भी या नहीं हैं, ठीक है। हमारे देश की फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है, ऐसा तो नहीं है हम पूरे लोन पे पड़े हुए हैं। हमारे देश के लोगों की इनकम कितनी है, क्या हमारे देश के लोग अनएम्प्लॉयड हैं ज़्यादा या नहीं है। इन्फ्लेशन रेट कैसा है, ये तो नहीं है बहुत ज़्यादा महंगाई है या बहुत ज़्यादा सस्ते प्रोडक्ट बिक रहे हैं। हमारे देश की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ कैसी हैं, जो मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी होती है ना, ये सब। तो वही बिज़नेस स्टार्ट करने से पहले ये सब चीज़ें भी जानना बहुत ज़रूरी होती है कि इकॉनमी की कैसी कंडीशन है। वही ऐसे देश में पहुँच जाओ जहाँ की इकॉनमी बिल्कुल गिरी पड़ी है, एकदम रिसेशन आया हुआ है, वहाँ तुम सोचो हम जाके बिजनेस करेंगे, भाई डूबना तो तय है, है ना। These factors affect the purchasing power of consumers and the way in the which they spend their income. अब इन फैक्टर्स से भाई बहुत फ़र्क पड़ता है कंज्यूमर की परचेजिंग पावर पर, यानी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स कितने खरीद रहा है, कैसे अपनी इनकम को खर्च कर रहा है, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। सोचो ऐसे देश में चले गए जहाँ पे लेवल ऑफ इनकम बहुत कम है, यानी लोग कमाते ही नहीं इतना, या बहुत सारे अनएम्प्लॉयड लोग हैं, लोगों के पास नौकरियाँ ही नहीं है, खाली बैठे हैं ऐसी हैं, फिर क्या क्या करोगे ऐसे देश में बिजनेस करके, वो प्रोडक्ट कैसे खरीदेंगे भाई? आपके कंज्यूमर की परचेजिंग पावर तो बिल्कुल कम होगी ऐसे देश में, है ना। तो भाई ये सब चीज़ें देखनी बहुत ज़रूरी है, हमारी इकॉनमी को, देश की, उस देश की इकॉनमी को देखना बहुत ज़रूरी है जब बिजनेस कर रहे हो। एग्जाम्पल देखो, लिखा रिसेशन अगर आता है तो कंज्यूमर्स की स्पेंडिंग कम हो जाती है, पैसे कम खर्चते हैं, क्योंकि रिसेशन आता है जब तो उस टाइम पे <clears throat> क्या होता है बच्चों, जैसे कि शेयर market भी गिरने लगती है और जो लोगों ने पैसा वैसा इन्वेस्ट कर रखा है कहीं पे, उनके पैसे भी डूबने उबने लगते हैं, तो कहाँ से इतने पैसे खर्च करेंगे, लोगों की नौकरियाँ जाने लगती है ऐसे टाइम पे। तो जो नौकरियाँ छूट रही है तो खाने के तो लाले पड़े होते हैं और कहाँ से तुम्हारे ये ऐशो नाम के प्रोडक्ट खरीदेंगे। नेक्स्ट है टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स, यानी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होते हैं ना, अपडेट होती रहती है ना टेक्नोलॉजी अपनी। जैसे कि पहले कैसे फ़ोन हुआ करते थे, अब किस तरह के फ़ोन होते हैं ना, पहले कीपैड वाले होते थे, अभी स्मार्टफोन हो गए। It includes the changes takes place in the method of production. अब इसमें किस टाइप के चेंजेस आते हैं मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन में? भाई पहले जो था प्रोडक्शन का मेथड बहुत अलग था, अब बहुत ज़्यादा अलग है। अब इतनी एडवांस्ड मशीनें आ गई है, हम इंसानों को तो हाथ भी नहीं लगाना पड़ता, मशीन अपने आप ही प्रोडक्ट रेडी करके पैक करके एकदम बाहर निकाल देती है। Machineries to improve the quality of product. अब इतनी अच्छी अच्छी मशीनें आ गई है कि हमारी क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट बहुत इंप्रूव हो गया है। यानी पता क्या होता है, एक प्रोडक्ट जैसा है ना, बाकी सब प्रोडक्ट देख लो सेम एज इट इज़ वैसे ही दिखेंगे भाई, कुछ भी ऊपर नीचे नहीं पाएगा या उनकी क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं पाएगा। बहुत सारी इन्वेंशंस होने लगी हैं, इनोवेशन आने लगी है। जैसे कि अब मैं फ़ोन का एग्जांपल दे लूँ, कैसे आजकल कितने एडवांस्ड फ़ोन आ गए भाई, उनमें फ़ोटो चाहे फ़ोटो खींच लो, चाहे वीडियो बना लो, चाहे गाने सुन लो, कितना कुछ नहीं हो सकता है। Closely monitor and implement these changes as early as possible to remain competitive in nature. So हमेशा इस environment को मॉनिटर करते रहो, ध्यान देते रहो इस environment को, टेक्नोलॉजी को। और इम्प्लीमेंट दीज चेंजेस का मतलब है टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट करना, यानी अपनी टेक्नोलॉजी को अपडेट करना, नई नई मशीन्स अपने आप ऑर्गेनाइजेशन में लाते रहो ताकि आप कॉम्पिटिटिव रहो। क्योंकि भाई जितनी ज़्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होगी उतना ही ज़्यादा आपका जल्दी प्रोडक्शन होगा, ठीक है, और जो आपकी प्रोडक्शन की वेस्टेज अगर हो रही है वो कम होगी और प्रोडक्शन की कॉस्ट कम आएगी। क्योंकि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होते किस लिए हैं भाई, टेक्नोलॉजी जब अपडेट होती है क्यों होती है, ताकि हमारी और क्वालिटी इंप्रूव हो जाए और हमारी कॉस्ट कम से कम आए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है natural factors. These factors include the natural resources that a company uses as inputs in the production activity. अब भाई इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं। पता है हमारे देश में कितने सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, कंपनी एज ए इनपुट इन्हें यूज़ करती है, प्रोडक्शन करती है ना उनकी हेल्प से। जैसे कि लैंड का यूज़ करती है, वहाँ पे बिल्डिंग वगैरह खड़ी करती है, फैक्ट्री बनाती है, वाटर का यूज़ करती है, जैसे कि जूस बना दिया, कोल्ड ड्रिंक बना दी, प्लांट्स का यूज़ करती है, मिनरल्स और ऑयल्स का यूज़ करती है, है ना। कितना सारा नेचुरल रिसोर्सेज के यूज़ करके ही जो है कंपनीज जो है अपना प्रोडक्शन करती है, उनके बिना जो है प्रोडक्शन नहीं पॉसिबल है। अब मेजर कंसर्न क्या है इस चीज़ में, क्या ध्यान देने वाली बात है? सबसे पहली चीज़ है इंक्रीज्ड पोल्यूशन। पोल्यूशन बहुत बढ़ रहा है इन कंपनीज़ की वजह से। So pollution emitted by an enterprise can negatively affect a firm's reputation. भाई जो भी पोल्यूशन निकलता है आपके एंटरप्राइज में से, उससे जो कि आपकी रेपुटेशन ख़राब हो सकती है, क्योंकि अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है जिसमें से इतना पोल्यूशन निकल रहा है और सपोज़ आपके आसपास कोई रिवर है वो बिल्कुल ही डैमेज हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है, उसका पानी बिल्कुल एसिडिक हो चुका है, जहरीला हो चुका है, तो क्या होगा, लोग को के नज़रों में आपकी जो है रेपुटेशन कम हो जाएगी, बोलेंगे ना ये कंपनी सही नहीं है, ये हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रही है। नेक्स्ट है शॉर्टेज ऑफ रॉ मटेरियल। भाई आजकल क्या हो रहा है, रॉ मटेरियल बहुत ज़्यादा स्कार्स होता जा रहा है, कमी होती जा रही है। As raw material become increasingly scarce, the ability to create companies product getting much harder. So raw material मैंने बताया स्कार्स होता जा रहा है, कमी आती जा रही है रॉ मटेरियल्स की आजकल, तो कंपनीज़ के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, हार्ड हो रहा है कि प्रोडक्ट बनाना, क्योंकि रॉ मटेरियल ही नहीं होगा तो कैसे प्रोडक्ट बनेगा, है ना। नेक्स्ट है कल्चरल फोर्सेस, यानी हमारे कल्चर, कल्चर से रिलेटेड यहाँ बात की जा रही है। अब कल्चर जैसे कि अब हमारे देश का कैसा कल्चर है, जैसे साड़ी पहनना, सूट पहनना, फेस्टिवल सेलिब्रेट करना, ऐसे जो भी है ये कहना चाह रहा है कि भाई जिस भी देश में बिजनेस करें वहाँ के कल्चर का ध्यान रखें, वहाँ पे लोगों की जो एक विश्वास होते हैं ना, बिलीव्स होते हैं, उनका ध्यान रखें। It consist of factors which affect the values, beliefs, preferences, behaviour and lifestyle of society. So इसमें कौन से फैक्टर्स आते हैं भाई जो हमारे वैल्यूज़ को इफेक्ट करते हैं, हमारे बिलीव्स क्या हैं, हमारे प्रेफरेंसेस क्या हैं, हमारा बिहेवियर कैसा है, हमारा लाइफस्टाइल कैसा है। अब बाहर के देशों का थोड़ा सा बिहेवियर अलग होता है, हम लोगों का बिहेवियर बहुत अलग होता है, है ना। इंडियंस का बिहेवियर तो पूरी दुनिया में सही अलग ही लगा लो। Organization needs to understand the cultural beliefs and practices prevalent in the society in which it is operating the business. So organization के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये जानना कि भाई जहाँ पे भी वो अपना बिजनेस ऑपरेट कर रही है, जहाँ पे भी वो बिजनेस चला रही है, या जो उसकी मार्केट है जहाँ अपना प्रोडक्ट बेच रही है, उस देश के लोगों का कल्चरल बिलीफ क्या है, वहाँ पे क्या प्रैक्टिसेस फॉलो होती हैं, वहाँ की सोसाइटी के विश्वास क्या हैं, मान्यताएं क्या हैं, इस चीज़ को ध्यान में रख के प्रोडक्ट बे-, बेचे। क्योंकि भाई हर एक कंट्री का अपना अलग एक सोशल एनवायरनमेंट होता है और कल्चरल एनवायरनमेंट होता है। एग्जाम्पल देती हूँ मैं, इंडिया की बात करी जाए तो इंडिया में अगर किसी लड़की की शादी होती है या उसको वेडिंग ड्रेस पहननी होती है तो यूजुअली रेड कलर का लहंगा पहनती है वो लड़कियाँ, या पिंक सा हो गया, कुछ गोल्डन सा, मतलब इ-, इस टाइप के कलर चलते हैं ना। तो किसी को भी दुल्हन को कभी वाइट कलर के लहंगे में नहीं देखा होगा एकदम, अ, या फिर ब्लैक कलर के लहंगे में नहीं देखा होगा। अब हीरो हीरोइन की बात मत करना, वो तो अलग ही कंसेप्ट हो जाता है। वैसे यूजुअली नॉर्मल लोग होते हैं वो नहीं पहनते ऐसे ऐसे कलर। लेकिन अगर फॉरेन कंट्रीज़ की बात की जाए तो वहाँ पे जो है वाइट कलर का गाउन पहनती है वुमेंस जब उनकी शादी होती है। तो, तो अगर आप सोचो ऐसे देश में आपको, आपको नॉलेज ही नहीं है कल्चर की, और आप हमारे देश में आके वाइट लहंगे बना रहे हो और फॉरेन कंट्री में जाके रेड कलर के गाउन बना रहे हो, तो कौन खरीदेगा भाई, कोई नहीं खरीदेगा। इसलिए कल्चरल एनवायरनमेंट को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सारी वीडियो खत्म।